है जिसमें हम लोग wave को भेजेंगे और सुपर इम्पोज भी कराएँगे और standing wave भी कराएँगे, reflection भी कराएँगे। इसमें दो टाइप के रिफ्लेक्शंस होंगे, एक तो सबसे पहले फिक्स्ड एंड से होंगे और ओपन एंड से होंगे। तो पहला एक्सपेरिमेंट ओपन एंड से किया गया है, जहाँ पे आपको wave का reflection दिखाया गया है। जैसा wave जाता है वैसा ही रिटर्न भी, भी wave आ रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वीडियो में, जैसे फिर से wave गया, फिर रिटर्न, ये फिक्स्ड एंड से रिटर्न अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है। यहाँ से wave जा रहा है, रिटर्न अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा है। आप देख सकते हैं ये फिक्स्ड एंड है, ये भी wave जाएगा बहुत आराम से, बहुत स्लोली wave जा रहा है और जैसे टकराएगा फिक्स एंड, एंड से रिफ्लेक्ट अपोजिट डायरेक्शन में होगा, वैसा ही फिर से इधर से टकराएगा फिर अपोजिट डायरेक्शन में चला जाएगा। उसकी डायरेक्शंस जो है वो चेंज हो जा रही हैं, जैसे फिक्स एंड से टकरा रहा है डायरेक्शन चेंज। एक और हमने पल्स उसमें दे दिया है, आप देखिए सुपर इम्पोज के बाद से क्या हुई, जो wave आगे जा रही थी वो चली गई, जो लेफ्ट साइड जा रही थी वो लेफ्ट साइड चली गई, फिर सुपर इम्पोज हुई, फिर जो राइट साइड जा रही थी वो राइट साइड और जो लेफ्ट साइड जा रही थी वो लेफ्ट साइड चली गई। आफ्टर सुपर इम्पोज दोनों wave अपने अपने रास्ते चली जाती हैं और ये दोनों wave जब मिलती हैं उस टाइम पे स्ट्रेट लाइन टाइप का ग्राफ बनता है, जो आपको शायद नहीं दिख पाता है क्योंकि वो एक इंस्टेंट ऑफ टाइम के लिए बन रहा होता है। आप एक बार फिर से ऑब्जर्व करिए और देखिए यहाँ पे अब standing wave आपको दिखाया जाएगा। देखिए इसमें standing wave कैसे बन रहे हैं। धीरे धीरे इसमें आपको wave दिया जाएगा और wave को देखा जाएगा, wave दे देकर कंटिन्यू wave दिया जा रहा है और रिटर्न होने के बाद से दोनों wave सुपर इम्पोज करता है और सुपर इम्पोज करता है तो इसके amplitude बढ़ रहे हैं और बढ़ बढ़ के ऐसे दिखाई पड़ रहे हैं कि wave आगे की तरफ नहीं बढ़ रहा है, मतलब अपने स्थान पे वो क्या कर रहा है, अपने पोजीशन पे ऊपर और नीचे कर रहा है, यानी कि wave की ट्रांसफर ट्रांसफ़र नहीं हो रही है, energy का कोई ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, पर wave मूव कर रहा है, wave मतलब चल रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे इमेज में आपको दिखाया गया कि इसमें नोट्स बनेगा, जो नोट्स बनेंगे वो उसके जो पोजीशंस होंगे वो फिक्स्ड होंगे, एंटी नोट्स के जो पोजीशन होंगे वो भी फिक्स होंगे, पर wave तो चलेगा पर इसमें energy का ट्रांसफ़र नहीं होगा। इस animation से हम लोग पूरे wave को का reflection और स्टेशनरी wave समझ सकते हैं।